Welcome friends, एक बार फिर आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। आज फिर हम RRB NTPC का एक और पेपर सॉल्व करेंगे जो कि हुआ था 27/4/2016 को shift 1 में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो है एक हमारा पाइथागोरस थ्योरम से रिलेटेड। इसमें आपको दिया गया है एक समकोण त्रिभुज ज्यामितिक आधार से लंब 4 सेंटीमीटर अधिक है। तो मान लीजिए कि ये आपका समकोण त्रिभुज है और इसका जो लंब है वो आपका 4 है, तो जो इसका बेस है मतलब जो आधार है वो आपका लंब से 4 अधिक है, 4 सेंटीमीटर अधिक है, तो ये हो जाएगा एच प्लस फोर, ठीक है। एंड जो आपका हाइपोटेनियस है मतलब जो कर्ण है वो आपका कितना है, 4 और अधिक है, तो मतलब चार एच प्लस चार एंड चार और अधिक, तो ये हो जाएगा एच प्लस एट। तो अब यहाँ पे आपको पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर देनी। पाइथागोरस थ्योरम होती है ए सी का whole square is equal to A B square है ना प्लस बी सी स्क्वायर। समझ में आ गया? ये आपका होती है पाइथागोरस थ्योरम। यहाँ पे हम जब वैल्यू रख देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा एच प्लस एट का whole square is equals to H square plus H plus four का होल स्क्वायर, ये आपका हो जाएगा। जब आप इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आपको एक इक्वेशन यहाँ पे मिल जाएगा। ये इक्वेशन आपका आएगा L square, sorry H square, H square minus eight L minus forty eight equal to zero. मैं थोड़ा साफ करके लिख देता हूँ। ये इक्वेशन जो आपका आएगा वो आएगा H square minus eight L eight H sorry minus forty eight is equal to zero. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो इसका गुणनखंड निकालोगे आप तो ये आएगा L plus four and L plus L minus twelve sorry, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो। तो हम इसको तो निगलेक्ट कर देंगे बिकॉज, uh, हमें कर्ण निकालना है, क्योंकि ये माइनस में आएगा तो ये हमारे काम का नहीं है। हम यहाँ से एल की वैल्यू निकालेंगे तो एल हमारा आ जाएगा ट्वेंटी ट्वेल्व, ठीक है। ये आपकी जो वैल्यू आई ये लंब की वैल्यू आई, आपको कर्ण की वैल्यू निकालना है। तो कर्ण की वैल्यू आपकी क्या थी, कर्ण इज इक्वल टू था आपका एल प्लस एट, तो एल यहाँ पे दिया है ट्वेल्व एंड एट जोड़ेंगे उसमें तो आ जाएगा आपका ट्वेंटी। तो यहाँ पे जो ट्वेंटी है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर वाला ऑप्शन, ठीक है। थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है बट है इजी, कोई इसमें ट्रिक व्रिक नहीं है। आपने जो कक्षा आठवीं में पढ़ा था वही आप।
आयरन के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका मेन फ्रेम। जो मेन फ्रेम है उसको उसको जाना जाता है विग आयरन के नाम से। तो ये आपका सी नंबर वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, सौ मीटर रस्सी से घिरे आयताकार मैदान का अधिकतम क्षेत्रफल कितना होगा? तो इसमें आपको याद रखना है कि 100 मीटर रस्सी है तो मतलब जो चौकोर बनेगा, ये मान लो वर्ग बना या आयत बना, जो भी बना, तो इसमें जो चारों जो इसकी चारों जो भुजाएं हैं इनका जो योग होगा वो होगा सौ। तो आप इसमें ये पच्चीस लिखें और ये पच्चीस लिखें, ठीक है, तो ये भी पच्चीस होगा और ये भी पच्चीस होगा, ठीक है। अब इसका क्षेत्रफल निकालें तो ये हो जाएगा पच्चीस इंटू पच्चीस, तो ये हो जाएगा आपका छः सौ पच्चीस। तो यही आपका आंसर होगा बिकॉज ये मैक्सिमम है, ठीक है ना, मैक्सिमम यही आएगा, बाकी इसमें नहीं दिया हुआ है, मैक्सिमम संख्या आपकी यही दी हुई है, ठीक है ना, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी सब अब कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका ए का नब्बे percent is equal to B का थर्टी परसेंट। तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, इसमें क्या करना है आपको, ए का नब्बे परसेंट दिया है तो ए इंटू नब्बे बटा हंड्रेड, ठीक है ना, ए इंटू नब्बे बटा hundred equal to B into thirty upon hundred, ठीक है। अब ये आपका आ गया, यहाँ पे आपको क्या करना है, सौ से सौ कट जाएगा, ये आपका जीरो से जीरो कट जाएगा और तीन यहाँ पे आ जाएगा एंड ये आ जाएगा आपका बी। तो यहाँ पे b is equal to आ जाएगा आपका, b is equal to आ जाएगा थ्री ए। तो यहाँ पे थ्री आया, तो अब यहाँ पे आपको परसेंटेज निकालना है, b का कितना परसेंट होगा x। तो यहाँ पे वही आ गया b is equals to A कितना परसेंट होगा, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा, जो सी नंबर का ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोनिक पिट्यूटरी ग्लैंड द्वारा स्रावित नहीं किया जाता नहीं किया जाता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सोमाटोस्टाटिन, ठीक है, सोमाटोस्टाटिन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक निश्चित कूट में टोगल को ये लिखते हैं तो की कीपलर को क्या लिखेंगे? तो केपलर आपने यहाँ देखा कि टी ओ, यहाँ पे सारे जितने मान लीजिए टोगल लिखा है T O double G L E, तो इसको अदल बदल कर दिया, इसको अदल बदल कर दिया, इसको अदल बदल कर दिया। ऐसे ही यहाँ पे लिखेंगे के ई पी एल ई आर, तो यहाँ पे लिखेंगे ई के, तो ई के कौन कौन में इसमें बस है, तो यही आपका जो है करेक्ट पहले से ही आपको पता चल गया कि आपका डी आंसर है। आप चाहें तो इसको इसको भी अदल बदल करें तो ये एल पी हो जाएगा, तो एल पी एंड ये आपका आर ई, तो ये आर ई हो जाएगा, तो आपका डी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो एक कथन है, एक कारखाने के किसी कर्मचारी के चार बच्चे हैं, ठीक है। अब कर कारखाने में किसी और के चार बच्चे नहीं हैं, तो आप इसमें से निष्कर्ष आपको निकालना है, आंसर इसमें से खोजना है कौन सा होगा। तो इसमें देखो कारखाने के सभी कर्मचारियों में से प्रत्येक के चार बच्चे हैं, ये गलत है। कारखाने में सभी के चार बच सभी कारखाने में सभी के बच्चे हैं, कारखाने में कुछ कर्मचारियों के चार बच्चे हैं, ठीक है। और यहाँ पे कारखाने में केवल एक कर्मचारी के, तो ये जो डी नंबर वाला ऑप्शन है ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये डी आपका आंसर सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्र के वातावरण में निम्न गैसों में से इसका आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। शुक्र के बात अगर वातावरण में ज़्यादातर जो कौन सी गैस है वो है carbon dioxide gas. Next question है आपका, मनीष, मुकेश और सचिन अकाउंटेंट हैं, ठीक है। मुकेश अकेला पाँच घंटे में करता है, सचिन अकेला चार घंटे में करता है, है ना। कोई भी काम हो, रिटर्न फाइल दिया गया है इसमें, कोई भी फाइल हो वो चार घंटे में कर लेते हैं एंड तीनों मिलकर इसको दो घंटे में करते हैं। तो मनीष अकेला कितने दिन में करेगा? तो आपको क्या करना है यहाँ पे वन अपॉइंट टू जो टोटल है, है ना, तो उसको one upon two minus one upon five and one upon four, इसको जब अपन सॉल्व कर लेंगे तो जो भी नीचे आएगा वो आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका वन अपॉन ट्वेंटी, इसका आंसर आएगा वन अपॉन ट्वेंटी। तो जो ट्वेंटी आवर्स हैं ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर वाला ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टेंथ नंबर का एक पैसेज टाइप का दिया हुआ है, इसमें आपको पढ़ना है, फिल्में दर्शकों को विश्वास दिलाती हैं कि उनका किसी हिंसक अपराध का शिकार बनने की संभावना बहुत अधिक है। साथ ही में साथ साथ ही साथ फिल्में अपनी सहज प्रकृति द्वारा दर्शकों के मन में बिठाती हैं कि जो उनके साथ घटित होता है उसे निष्क्रिय रह स्वीकार कर लें। तो इसका जो आंसर है, हम जब सब पढ़ेंगे तो इसमें आपको चौथे नंबर का जो ऑप्शन है, डी नंबर का ऑप्शन है, फिल्में दर्शकों को असहाय सुरक्षा की भावना को बढ़ावा देती हैं। तो ये आपका जो डी नंबर का है ये करेक्ट हो जाएगा। ये आपको सोचना है, अपने मन से करना है इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चोर ए एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से अपनी मोटरसाइकिल चलाता है। तो अब ध्यान देना है यहाँ पे कि यहाँ पे।
लीजिए कि चार घंटे बाद वो चार घंटे आगे तो निकल ही चुका है एंड शुरू करता है और उसको चार घंटे में पकड़ लेता है और चार ही घंटे में उसको पकड़ लेता है, है ना। तो चार घंटे में मान लीजिए कि चार घंटे में चोर चला, यहाँ पे एक्स था, अब जीप यहाँ से लेना चालू किए चार घंटे बाद, ठीक है। तो ये चार घंटे बाद किया, चार घंटा इसने किया, चार घंटे बाद किया और चार घंटे में पकड़ लेता है, मतलब वो कितनी स्पीड से चल रहा है, लगभग दुगनी स्पीड से चल रहा है, ठीक है ना। तो इसमें स्पीड दी हुई है पुलिस पुलिस वाले की जीप औसत चाल चालीस किलोमीटर है, तो इसकी हाफ हो जाएगी, एक्स की वैल्यू इसकी हाफ हो जाएगी, तो इसकी हाफ कितना, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इसमें जो डी नंबर का ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको लॉजिक लगाना है, ठीक है ना। लॉजिक आपका सही हो जाएगा तो आपका आंसर भी सही हो जाएगा। अभी आपका पजल का क्वेश्चन है, आपको ये क्वेश्चन स्वयं सॉल्व करना है और आंसर आपको कमेंट बॉक्स में पोस्ट करना है, ठीक है। तो ये आप खुद से करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये तीन क्वेश्चन लगभग आपको पजल में दिए हुए रहेंगे, ठीक है ना। अभी एक क्वेश्चन शायद गलत है, है ना, तो ये क्वेश्चन गलत है, तेरहवें नंबर का क्वेश्चन ये आपका। नेक्स्ट ये, अब देखो ये क्वेश्चन बड़ा ही कंफ्यूजिंग दे दिया है ना, लेकिन लगाना कैसे है आपको वो मैं बताता हूँ। देखो यहाँ पे दो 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 कितनी बार दिया हुआ है, दो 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 दो, तो टू की पावर सिक्स हो गया। तो आप जब टू की पावर सिक्स करेंगे तो कितना होता है, ये सिक्सटी फोर होता है, है ना। दो दो दूने चार, चार दूना आठ, आठ दूने सोलह, सोलह दूने बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, तो ये होता है आपका सिक्सटी फोर। अब इसको सिक्सटी फोर आ गया, आप बोलोगे सर यहाँ पे दो सौ है, यहाँ पे बीस है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मान लीजिए सौ ज़्यादा है, है ना, दो में सौ का गुणा किया तो कितना आ गया, दशमलव के पीछे कितने हैं, तो एक दो तीन, तीन यहाँ से हो गए, एक दो यहाँ से, तो पाँच हो गए, यहाँ से छः हो गया। तो यहाँ से गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः नहीं है तो यहाँ पे एक ज़ीरो रखेंगे, यहाँ पे फिर दशमलव रखेंगे, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, जी point zero six four zero zero zero, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर, तो आपका जो है ए नंबर वाला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। कितने जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगर आप लोग ऐसे नहीं करोगे, गुणा करते रहोगे तो हो सकता है इसमें आपको पाँच दस मिनट लग सकते हैं और गलत होने के चांसेस भी रहेंगे। ऐसे में आपको गलत नहीं होगा, है ना, मैंने जैसे बताया आप वैसे ही करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से प्रश्न चिन्ह, तो इसमें ये आपका डाटा इंटरप्रिटेशन का क्वेश्चन है। तो इसमें आपको क्या करना है, देखो मैं बताता हूँ, इसमें बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। इसमें आपको करना है कि पहला जो है मिलाया तो इसमें क्या आया, तेरह स्क्वायर माइनस बारह स्क्वायर इज इक्वल टू क्या आया, पाँच, ठीक है, पाँच का स्क्वायर, ठीक है, तो यहाँ पे पाँच आ गया। अब यहाँ पे हमने देखा कि सत्रह स्क्वायर माइनस पंद्रह स्क्वायर, यहाँ पे आ गया आठ स्क्वायर, तो यहाँ पे आ गया आठ। यहाँ पे ऐसे ही हमने देखा पच्चीस स्क्वायर माइनस चौबीस स्क्वायर, ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा ये सात, तो ये आ जाएगा सात स्क्वायर। एंड नीचे भी हम मिलाएंगे तो उनतीस square minus twenty one square is equal to हो जाएगा बीस स्क्वायर, तो ये आपका ये आ जाएगा। तो इस तरीके से लॉजिक इसमें मिल रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके गुणनखंड आपको निकालना है, तो इसके गुणनखंड निकालना है तो इसका आंसर दिया हुआ है आपका इसमें ए नंबर वाला ऑप्शन, लेकिन यहाँ पे जब आप देखेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स दिया है, तो यहाँ पे माइनस नहीं हो सकता है। अगर करें, अगर आपको गुणनखंड निकालना नहीं आता है तो आप आंसर से चेक कर सकते हैं, दोनों का गुणा करेंगे तो ये आना चाहिए आपका, ठीक है। तो जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर और ये आ जाएगा आपका छः और प्लस आठ एक्स एंड प्लस बारह, तो ये आपका करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे माइनस की जगह प्लस होना है, ये याद रखिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रजत संजय का भाई है, ये आपका कौन सा क्वेश्चन है, ये आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है जो कि मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूँ, ठीक है। तो ये आपको होमवर्क में सॉल्व करना है, होमवर्क के लिए रहेगा ये आपको, क्योंकि जो ये क्वेश्चन होते हैं इसमें आपको घर से जो रिलेटिव्स होते हैं उनको आप रिलेट करके इस क्वेश्चन को करेंगे तो आपको मुझे लगता है कि ज़्यादा आसानी रहेगी और ज़्यादा अच्छे से आप कर पाएंगे और क्वेश्चन में एक्यूरेसी आएगी, ठीक है। ऐसे ये वाले क्वेश्चन इसलिए आपको अपने मन से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय बजट 2015-16 में दो नए आईआईएम की निम्न राज्यों में से कहाँ खोले जाएंगे? तो ये 2015-16 का बजट है, याद रखिए बजट से क्वेश्चन है। तो आपको क्या करना है, जो अभी आपका 2020 का बजट आया है या 2021 में पेपर होता है तो 2021 का जो बजट आएगा उसको आपको पढ़ के जाना है, बिकॉज़ आपको उसी में से क्वेश्चन आएगा कि कहाँ आईआईएम बने हैं और कहाँ कौन सी योजना को मंजूरी मिली है, ठीक है ना। तो ये इसमें अगर आप हाँ हम आंसर देखें तो ये हमारा आंसर है यहाँ पे जम्मू कश्मीर और जम्मू कश्मीर और आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। जम्मू कश्मीर और आंध्र प्रदेश आपका करेक्ट आंसर है, सी नंबर का ऑप्शन, ठीक है ना। तो आपको वो क्वेश्चन पढ़ना है जो करंट में है, जो अभी का बजट है वो पढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला, तो आप।
तो जो पॉइंट है, जो दशमलव है, वो पीछे आगे खिसक जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या करना है, आप जब 144 का आपको पता है कि 144 का होता है 12, अब कितना आगे आएगा, एक आगे आएगा, क्योंकि यहाँ पे कितना आगे है, ये दो आगे है, है ना, चार आगे है, तो यहाँ पे दो आगे किया हमने तो आधा हो जाता है जस्ट। यहाँ से चार पॉइंट आगे है ना, वन ए चार हो गया, चार हो गया, एक हो गया एंड जीरो हो गया, तो कितना हो गया, चार हो गया। तो यहाँ पे हमने कितना किया, एक और दो, दो ही पॉइंट आगे किया, तो आधा हो जाता है जस्ट। लेकिन जब गुणा करते हैं तो पूरा होता है। अगर आपको ऐसे नहीं मतलब बनता है कि यहाँ से निकाल पा रहे तो आप यहाँ से निकाल सकते हो। यहाँ से कैसे निकालोगे, इसी का इसमें गुणा करना है, तो बारह बारह दूनी कितना होता है, एक सौ चवालीस होता है, ठीक है, एक सौ चवालीस। अब एक दो तो दो है और दो उस मान लो जीरो पॉइंट वन टू किया इंटू जीरो पॉइंट वन टू किया तो एक दो तीन चार हो गया ना, तो यहाँ पे जीरो रखेंगे तो चार हो गया, तो आपको वही आ गया जो यहाँ पे था, उसके वर्गमूल निकाला हुआ है। तो आपको ऐसा नहीं तो वैसा, मतलब या तो कोई आंसर से रिलेट कर लें, आंसर से चेक करना है, या तो वैसे निकाल लेना है, जैसे आप निकालना चाहें, कोई दिक्कत नहीं, इजी क्वेश्चन है, है ना। निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है, तो इसमें से सबसे बड़ी कौन सी है वो आपको निकालना है। तो सबसे बड़ी निकालने का वही तरीका होता है कि आप एलसीएम लेके निकालें, लेकिन इसमें सीधा सीधा दिया हुआ है three upon four, four upon five, five upon six and seven upon eight. तो एक एक का अंतर है, तीन और चार में, चार और पाँच में, पाँच और छः में और सात और आठ में। तो जो सबसे बड़ा होगा वही आपका आंसर होगा, बिकॉज वही सबसे बड़ा वैल्यू देगा हमें, है ना, सबसे बड़ा होगा। तो ये आपका डी नंबर का ऑप्शन होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, इनमें से कौन सा क्षेत्र, इनमें से कौन सा क्षेत्रफल के मामले में सबसे बड़ा नेटवर्क है? तो क्षेत्रफल के मामले में जो सबसे बड़ा नेटवर्क नेट जो आप चलाते हो, ब्राउजिंग करते हो, वो, वो आपको बोला गया है, क्योंकि उसका जो क्षेत्र है वो काफ़ी बड़ा है, पूरे विश्व में है, आप कहीं को भी कहीं से भी सर्च कर सकते हो, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ से है, विशाल ग्रेट रेड स्पॉट के रूप में जाना जाता है तूफान किस ग्रह से संबंधित है? तो इस नाम का जो तूफान है वो किस ग्रह पे आता है, किस प्लानेट पे आता है, वो आपको बताना है। तो ये है आपका बृहस्पति, जुपिटर ग्रह पे इस नाम का तूफान आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा का मान कितना होता है? तो अम्ल वर्षा मान लीजिए कोई जो आ, कोई जो लिक्विड है वो अम्ल है कि क्षार है, वो डिसाइड करता है उसका पीएच मान कितना है। अगर पीएच मान आपका जो है फाइव जो है सेवन से कम है, ठीक है, सेवन से कम है तो वो होता है अम्ल, एसिड होता है, एंड सेवन से ज़्यादा होता है तो वो होता है क्षार। ये आपको याद रखना है। आपको ये भी पूछ लिया जाता है कि सात से कम है तो वो क्या है, अम्लीय है कि क्षारीय है। तो अम्ल वर्षा है मतलब अम्ल से रिलेटेड है, तो वो बिल्कुल ये सात से कम होगा, तो सात से कम इसमें एक ही दिया हुआ है, ठीक है, सात से कम दिया हुआ है आपको साढ़े पाँच, तो आपका यही वाला आंसर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी अंकों की अभाज्य संख्याओं का अंतर। तो ये सबसे बड़ी सबसे छोटी, ये सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको होमवर्क के रूप में लें और आप इसको स्वयं सॉल्व करें, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस साल में ओले रोमर ने इतिहास में पहली बार प्रकाश की गति को मापा था? तो इसमें सन बताना है आपको। आपको ये भी पूछा जा, जा सकता है कि, कि प्रकाश की गति को सबसे पहले किसने मापा, तो ये है ओले रोमर। तो आप लोग इसको याद रखें, किसी भी पेपर में आपको वो किसी भी तरह से पूछ सकते हैं। मापा गया था, तो आपको ये भी याद रखना है, ठीक है ना। तो ये आपका जो बी नंबर का ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन सौ पाँच रुपये का एक लोन चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित वार्षिक दर से तीन वर्ष में, तीन वर्ष के बाद कुल छः सौ सत्तर रुपये अदा किए गए, तो चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। तो आपको इसमें चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला लगाना है। अब इसमें आपको क्या करना है, देखो मैं बताता हूँ। इसमें आपको सबसे पहले इंटरेस्ट निकालना है। आपको मिश्र धन दिया हुआ है, तो मिश्र धन क्या होता है, छः मिश्र धन में से आपको प्रिंसिपल घटा देना है, तीन सौ पाँच रुपये घटा दोगे तो ये आपका इंटरेस्ट आ जाएगा। तो ये बचेगा आपका पाँच, यहाँ पे बचेगा छः, यहाँ पे बचेगा यहाँ पे बच जाएगा आपका थ्री, तो थ्री सिक्सटी फाइव, ये आपको याद रखना है, थ्री सिक्सटी फाइव आपका इंटरेस्ट है। अब आपको यहाँ पे ज्ञात क्या करना है, यहाँ पे निकालना है आपको चक्रवृद्धि ब्याज की दर, मतलब आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है। तो इसका फॉर्मूला होता है P, P into one plus R upon hundred, ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज है, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज है R upon hundred into T is equal to छः सौ सत्तर, ये आपका मिश्र धन का फॉर्मूला है। तो आप यहाँ से टी की वैल्यू कितना रख देंगे, तीन वर्ष रख देंगे, एंड पी का वैल्यू आप तीन सौ पाँच रख देंगे। आप यहाँ पे सारी वैल्यू रखें और आर की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लें, वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपका जो आर का वैल्यू आएगा वो हो जाएगा आपका तीस परसेंट, जो आपका आर का वैल्यू आएगा वो आएगा तीस परसेंट। तो आपका ए नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आ, ये आपका जियोमेट्री का क्वेश्चन है, ठीक है, साइन थीटा कॉस थीटा वाला क्वेश्चन है। तो इसमें आपको एक फॉर्मूला है जो कि लगेगा साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला, ठीक है ना। साइन ए प्लस बी बराबर क्या होता है?
साइन बी। तो ये फॉर्मूला है, आपको इसमें वैल्यू रख देना है और यहाँ से साइन ए की वैल्यू फाइंड आउट कर लेना है। तो आपकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी सी, सी नंबर का ऑप्शन वन अपॉन थ्री आपकी वैल्यू आएगी, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्का मस्जिद हैदराबाद खाली स्थान द्वारा संपूर्ण किया गया था। तो मक्का मस्जिद जो है, जो कि हैदराबाद में है, अब आप इसको याद रखिए क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है कि मक्का मस्जिद आपकी कहाँ पर स्थित है। तो ये याद रखना है, मक्का मस्जिद को पूरा कहाँ किसने किया था, मतलब आधा किसी और ने बनवाया था लेकिन जो पूरा किया था वो किसने किया था। तो आपको इसका आंसर जो है वो है औरंगजेब। औरंगजेब ने इसको पूरा करवाया था, औरंगजेब ने, आपने नाम जरूर सुना होगा। तो आपको इसको याद रखना है कि मक्का मस्जिद जो है हैदराबाद में है, जिसका निर्माण पूरा करवाया था औरंगजेब ने, ठीक है ना। तो ये आपका जो करेक्ट आंसर है वो डी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 60 साल की उम्र से कम और एच यू एफ के पुरुष व्यक्तियों के लिए वर्तमान व्यक्तिगत आयकर में छूट की सीमा क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि जो ये आयकर में छूट की सीमा ढाई लाख रुपए थी, ठीक है, ढाई लाख रुपए थी कब, 2015-16 के बजट में। अब ये सीमा शायद 5 लाख तक कर दी गई है। आप इसको एक बार रिवाइज करें, जो अभी का बजट आया था उसमें इसको 5 लाख तक कर दिया गया था। तो ये क्वेश्चन अब नहीं बनता है, ये जब बनता था ये 2015 के बजट में, फाइनेंशियल ईयर 2015-16 के बजट का था, ठीक है ना। अभी इसको बढ़ाकर कर दिया गया है 5 लाख। तो आप इसको ज़रूर चेक कर लें जाके, इसको ना पढ़ें, ये क्वेश्चन आप अभी आपके लिए नहीं है क्योंकि ये नहीं आ सकता है, ये फाइनेंशियल ईयर 2015-16 का था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको रिजेक्ट कर दिया गया है, इस क्वेश्चन में कुछ गलती है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डाटा इंटरप्रिटेशन का, फिर से क्वेश्चन है। इस पेपर में डाटा इंटरप्रिटेशन के आपको 4 से 5 क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो ये आपका मतलब डाटा इंटरप्रिटेशन पहले कभी नहीं आया, जितने पेपर हमने सॉल्व किए, लेकिन यहाँ से दे दिया है। तो कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको छोड़ के जाना है, सब कुछ आपको पढ़ के जाना है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को होमवर्क है, पहला डाटा इंटरप्रिटेशन मैंने करवाया था आपको, ये आप खुद से करें बिकॉज ये आसानी रहते हैं, कोई लॉजिक आपको पकड़ना है उसी के अनुसार इसका आंसर आपको मिल जाएगा, तो आप इसको सॉल्व खुद से करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान की संसद को दिया गया स्थानीय नाम क्या है। तो जो संसद है, हर जगह की संसद को कुछ ना कुछ नाम दिया जाता है, कुछ ना कुछ उसका नाम होता है वहाँ की लैंग्वेज में। तो वैसे उसको बोल, जहाँ संसद की बैठक चलती है, जो विधान सत्र चलता है संसद का, उसको संसद ही बोलते हैं। बट हर जगह की देश में, हर जगह देश में अलग-अलग नाम होते हैं।
पाकिस्तान में इसका नाम जो है वो पूछा गया है, तो पाकिस्तान में इसका नाम है मजलिस ई सूरा, वहाँ की संसद को नाम दिया गया है, तो वहाँ का जो लोकल नाम है वो है मजलिस ई सूरा। तो ये आपका बी नंबर का जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नीति नेतृत्व वर्ग में 2015 का United National Champions of the Earth United पुरस्कार किसको के विजेता कौन है? तो इसके विजेता हैं आपका शेख हसीना, ठीक है, शेख हसीना ये इसकी इनकी विजेता है शेख हसीना। ये आपकी जो पीएम है, बांग्लादेश की पीएम है, ठीक है ना, बांग्लादेश की पीएम उस समय थी, अभी कौन है आप जाके चेक करें, शेख हसीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस तापमान का माप जो ताप होता है वो कितना होता है, नॉर्मल ताप होता है वो कितना होता है? तो वो होता है आपका 98.6 होता है आपका फ़ारेनहाइट में, एंड अगर इसको सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना तो ये होता है 36.7 सेंटीग्रेड। तो ये आपका करेक्ट आंसर है सी नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is not true about the friction force. तो ये आपका मैकेनिकल से रिलेटेड है, मुझे लगता है जिसका ये पेपर है वो निश्चित रूप से मैकेनिकल इंजीनियर होगा, इसीलिए उस, उसने इस क्वेश्चन को इंग्लिश में किया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका rolling friction is much more than the sliding friction, the use of ball bearing in the machine considerably reduce friction. और डी नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक कूट भाषा में स्ट्रिंग को ये लिखा जाता है तो रैंडम को क्या लिखेंगे? तो आपने इसमें देखा कि जो स्ट्रिंग है उसी के शब्दों को इधर उधर कर दिया गया है, उसी के जो ये S T R I N G ये सब है उसी को इधर उधर कर दिया गया है। तो आप यहाँ पे देखेंगे S T S T R I N G, तो इसमें आपको इन दोनों को बदल दिया, इन दोनों को बदल दिया, इन दोनों को बदल दिया। ऐसे ही आप रैंडम में देखेंगे R A N D O M, random में देखेंगे आप तो इन दोनों को बदलेंगे तो ए आर हो जाएगा, तो ए आर कौन कौन से में, इन दोनों में है, and D N D N इसमें है, तो आपका जो सी नंबर का ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट में आएगा एम ओ, तो लास्ट में एम ओ, ठीक है। तो ये सिंपल लॉजिक है इसका, इस टाइप का एक क्वेश्चन आपने पहले भी कर चुका है इसी पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो ज्ञात कीजिए जो जिसको आठ, बारह और सोलह से विभाजित किया जाए तो दो शेष बचता है। तो भाई।
सिंपल क्वेश्चन होते हैं उसको मैं आपके लिए होमवर्क में देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 1907 में भारतीय स्वतंत्रता लीग कहाँ विकसित हुई थी? तो भारतीय स्वतंत्रता जो लीग विकसित हुई थी वो हुई थी कैलिफोर्निया में। तो सी नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है। ये आप अच्छे से देखते जाइए क्योंकि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा खोजने पे भी नहीं मिलेंगे, ठीक है ना। ये क्वेश्चन जनरली नहीं मिलते हैं और रेलवे इसी टाइप के क्वेश्चन आपको पूछता रहता है, तो आप इसको रिपीट भी होते हैं, इसीलिए आप इसको ध्यान से देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, खाली स्थान पृथ्वी पर सबसे अधिक बुद्धिमान स्तनधारी कौन है? तो ये है आपका डॉल्फिन, जो पानी में रहती है और सबसे बड़ी मछली है डॉल्फिन, ठीक है ना। सॉरी, सबसे बड़ी मछली नीली व्हेल है, बट बड़ी मछली होती है डॉल्फिन, वो सबसे बुद्धिमान प्राणी स्तनधारी माना गया है। ये पानी में रहती है, समुंदर में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सी डी एम का फुल फॉर्म। तो मैंने बोला था आपसे पिछले पेपर जब सॉल्व करा रहा था कि आप जितने भी फुल फॉर्म है उसको याद कर लें, जितने भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है आप उसको अच्छे से याद कर लें, बिकॉज फुल फॉर्म आपको एक दो पूछे ही जाते हैं, ठीक है ना। तो इसका फुल फॉर्म जो है वो है आपका क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, ठीक है। तो आपका ए नंबर का ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वेन डायग्राम आपको दिया हुआ है, इसमें आपको कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो मेन डायग्राम, मेन जो होता है वेन डायग्राम का, मान लीजिए आपको डेटा दिया है उससे वेन डायग्राम बनाना है, उसके बाद क्वेश्चन के आंसर देना है, ये थोड़ा लेंदी होता है। बट इस टाइप का क्वेश्चन जहाँ पे आपको सीधा सीधा वेन डायग्राम दे दिया गया है वहाँ पे क्वेश्चनों के आंसर देने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो हम सिंपल इसका क्वेश्चन पढ़ के आंसर दे सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। इसमें सब कुछ दिया हुआ है कि जो व्रत है वो आपको बेरोजगार दर्शाता है, छोटा आयत है वो आपको आलसी व्यक्तियों को दर्शाता है, एंड जो बड़ा आलसी व्यक्तियों को दर्शाता है, एंड जो त्रिभुज है वो शहरी व्यक्तियों को दर्शाता है, एंड जो आपका बड़ा आयत है वो आपको मूर्ख व्यक्तियों को दर्शाता है। तो आपको इसमें निकालना है बेरोजगार, आलसी, शहरी और मूर्ख व्यक्तियों की संख्या कितनी है। तो चारों में जो कॉमन है वो आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो चारों में जो कॉमन है वो है आपका वन, तो वन यहाँ पे आपका जो हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो सी नंबर का जो है ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया, ठीक है। इसमें ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करनी है, देख के आपको सिर्फ वेन डायग्राम को देख के ही आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है इसी में दिया हो गया है, तो इसी में आपको आंसर दे देना है, ठीक है, पढ़ के क्वेश्चन को, और न, ठीक है ना। तो आप इसको ध्यान से पढ़ें और आंसर दें, मैं इसको नहीं बता रहा हूँ, मैंने समझा दिया आपको। नेक्स्ट है आपका थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, if twenty two X and eighty eight are in the continue proportion then find out the value. तो आप इसको लिखेंगे ट्वेंटी टू।
बाईस अपॉन एक्स आएगा is equal to x upon eighty eight आएगा। तो जब आप इसको आगे सॉल्व करेंगे, मैं मिटा देता हूँ, x square is equal to आ जाएगा आपका twenty two into eighty eight. तो जब इसको आप एक्स का वैल्यू निकालोगे तो यहाँ पे जब आप वैल्यू निकालोगे तो ये आएगा आपका twenty two into twenty two into four, है ना। तो ये आपका स्क्वायर आ गया। तो यहाँ पे जब आप ये निकालोगे तो ये अंडर रूट लगेगा, यहाँ पे जब बाहर निकलेगा तो ये आएगा ट्वेंटी टू एंड फोर की जगह आ जाएगा टू, तो ये आ जाएगा टोटल आपका फोर्टी फोर। एक्स का वैल्यू निकालना है वो हो जाएगा फोर्टी टू तो फोर्टी फोर सॉरी, तो सी नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कथनों को पढ़ें एंड निष्कर्ष, तो वही आपका सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसको पढ़ें पहले। तो जब पढ़ते हैं हम इसको तो कुछ डॉक्टर राजा हैं, तो कुछ डॉक्टर मान लीजिए डॉक्टर को डी से दिखाते हैं एंड राजा को आर से दिखाते हैं, कुछ डॉक्टर राजा हैं एंड सभी राजा सुंदर हैं और सभी राजा जो हैं सुंदर को एस से दिखाते हैं। अब यहाँ पे निष्कर्ष निकालना है, सभी डॉक्टर सुंदर हैं तो सभी डॉक्टर जो हैं सुंदर हैं, नहीं है सुंदर, कुछ डॉक्टर सुंदर हैं, सभी राजा डॉक्टर हैं, सभी राजा डॉक्टर हैं, तो ये भी आपका गलत है। तो ना इसमें फर्स्ट फॉलो करता है और ना सेकंड फॉलो करता है, तो डी नंबर का जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा लगाए गए आपातकाल के दौरान अभिनीत खाली स्थान को महत्वपूर्ण और बड़ी संख्या वाले परिवर्तनों की वजह से मिनी संविधान के रूप में जाना जाता है। तो इसका आंसर है आपका 44 में संविधान संशोधन अधिनियम को। तो ये आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपका आईएएस लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट सॉरी ए नंबर का बयालीस में है, ठीक है ना, पहले मैं सही बता रहा था, बयालीस में है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संविधान अनुसंधान केंद्र पर आधारित रूस द्वारा विकसित पारिस्थितिकी तौर पर क्लीन रॉकेट का नाम क्या है? तो उस क्लीन रॉकेट का नाम आपको बताना है, उसका नाम है अंगारा, ठीक है, उसका करेक्ट आंसर है आपका ए नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका प्रतिनिधि निधियों द्वारा 1909 में एक स्थापित किया गया क्रिकेट का अंतर्राष्ट्रीय नियामक मंडल, मतलब आईसीसी, ठीक है ना, जिसको नाम अभी कहते हैं आईसीसी। पहले इसका नाम क्या था, पहले ये किस नाम से जाना जाता था? तो इसका नाम पहले था इंपीरियल क्रिकेट इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। तो ये आपका डी नंबर का जो ऑप्शन है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन और बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है, ये आपको ज़रूर याद रखना है बिकॉज ये आपसे कभी भी पूछा जा सकता है रेलवे द्वारा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका पाई चार्ट है, इसमें दिया हुआ है, तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, मैंने भी करके देख लिया है, आप लोग इसको करके देखें। मैं इसको इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है ज़्यादा, तो आप लोग इसको होमवर्क के रूप में लें और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसको सॉल्व करें, नहीं बनता है तो आप इसको कृपया कमेंट बॉक्स में हमें बताएं, तो मैं इसको ज़रूर बताऊंगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो तीन क्वेश्चन इससे रिलेटेड दिए हुए हैं, तो आप लोग तीनों को सॉल्व करें। बहुत ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका इंटरेस्ट वाला, सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। इसमें डायरेक्टली पूछा गया है कि पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दस वर्ष के लिए अठारह सौ रुपये का साधारण ब्याज क्या होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अठारह सौ गुणा दस, ये यहाँ से कट जाएगा, तो एक सौ अठारह पंचे नब्बे, तो ये आ जाएगा आपका नौ सौ रुपये। तो नौ सौ आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये आपका ए नंबर का जो ऑप्शन, ये सिर्फ मैं तो यही बोलूँगा इस क्वेश्चन पेपर का सबसे सिंपल सवाल यही था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा देश सतत सस्टेनेबल द्वारा प्रकाशित विश्व आनंद सूचकांक 2015 की सूची में सबसे ऊपर रहा? तो सबसे ऊपर जो देश था वो था आपका स्विट्जरलैंड। तो ये आपका बी नंबर का जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। ये आपका उस समय 2015 का है, ठीक है। आप इसको थोड़ा सा रिवाइज करें और नेट पे इसकी 2019 और 20 की लिस्ट डाउनलोड करके इसको याद करें, बिकॉज 2019 और 20 में जो लिस्ट, जो देश सबसे ऊपर होगा वही आपका आ, इस बार के पेपर में आएगा। ये 2016 का पेपर है, इसलिए इसमें 2015 का पूछा गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या। तो आपको इसमें फिर से पूछा गया है कि प्रश्न चिन्ह पर के स्थान पर क्या आएगा। तो आप लोग यहाँ पे देखें कि तीन और चार दिया हुआ है, तो तीन एंड चार का गुणा करेंगे और प्लस करेंगे तीन, तो ये आएगा आपका पंद्रह, ठीक है। ऐसे यहाँ पे सात और पाँच दिया हुआ है, तो सात इंटू पाँच करेंगे और प्लस करेंगे यहाँ पे थ्री, तो ये आएगा कितना, थर्टी एट। ऐसे ही यहाँ पे तीन और पाँच का गुणा करेंगे, तीन इंटू पाँच प्लस करेंगे तीन, तो यहाँ पे आएगा एट्टीन। तो आपका जो है एट्टीन हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो आपका अठारह वाला जो ऑप्शन होगा, बी नंबर का ऑप्शन, वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है पांच क्रम क्रमांकित संख्याओं का औसत जो है वो दिया है आपको पचास। तो पांच क्रमागत संख्याएं हैं, उनका औसत पचास है। तो आप यहाँ पे आपको संख्याओं की संख्या दे दी गई है, तो आप इनका टोटल जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। जो संख्याओं का वो है दो सौ पचास। अब क्रमागत पांच संख्याएं हैं, तो क्रमागत में मान लीजिए कि पहली x है तो दूसरी क्या होगी, x प्लस वन होगी, तीसरी क्या होगी, x प्लस टू होगी, है ना, x प्लस टू, एंड तीसरी क्या होगी, x प्लस थ्री होगी, चौथी x प्लस थ्री होगी और पांचवी होगी x प्लस फाइव फोर। तो ये कितने हो गए, वन थ्री तीन दूनी छः, छः और चार दस, तो ये हो गए पाँच एक्स प्लस दस इज इक्वल टू टोटल आपका आया था दो सौ पचास। यहाँ से दो सौ पचास घटाएंगे, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा टेन, इसमें से माइनस हो जाएगा तो दो सौ चालीस बचेगा। एंड इसमें पाँच का भाग दे देंगे हम, तो पाँच का भाग देंगे तो कितना आएगा, ये आएगा आपका बीस, बीस एंड आठ, ट्वेंटी एट आ जाएगा। एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा ट्वेंटी एट। समझ आ गया आपको? एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा आपका, सॉरी ट्वेंटी एट नहीं आएगा, ये आएगा आपका चालीस और आठ अड़तालीस, फोर्टी एट आएगा, सॉरी फोर्टी एट आएगा, ठीक है। फोर्टी एट आपका आ गया पहली संख्या। तो इसमें आपको पूछा गया है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या, तो मैं आपको संख्याएं निकाल के बता दिया हूँ। पहली पहली संख्या है आपकी फोर्टी एट, दूसरी है फोर्टी नाइन, तीसरी है फोर्टी फिफ्टी, चौथी है फिफ्टी वन और पांचवी है फिफ्टी टू। तो ये संख्याएं अब आपको जो भी कंडीशन दी गई है आप वो निकाल लें कि आपको पूछा गया है सबसे छोटी संख्या के, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के गुणन पर, तो इसका और इसका आपको करना है गुणा, ठीक है। तथा चतुर्थ और दूसरी, चतुर्थ और दूसरी संख्या के गुणनफल का अंतर, चतुर्थ इसकी और, और दूसरी इसकी, इन दोनों का गुणनफल और इन दोनों का गुणनफल में जो अंतर होगा वो आपको लोग पढ़ के खुद कर लें, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस चित्र को पहचाने जो अन्य तीन से भिन्न है। तो सबसे अलग इसमें कौन सा है? इसमें आपको साफ दिख रहा है कि ये वाला भिन्न है, क्यों? क्योंकि इसमें चौकोर किसी में नहीं है, बाकी इसी बस में है। तो ये आपका जो है फोर्थ नंबर का करेक्ट तुरंत हो जाना है, क्योंकि इसमें आपको सब में वही वही चीज़ें दिख रही हैं, बट ये जो है, जो चतुर्भुज दिया हुआ है, मतलब आयत दिया हुआ है, रेक्टेंगल दिया हुआ है, ये किसी में नहीं है, ये सिर्फ आपका चौथे में है, तो ये सबसे अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव जिसका सबसे पहले अंतरिक्ष में शादी हुई। तो ये बकवास टाइप का क्वेश्चन इसने दे दिया है, ये पता है आ, कुछ अंतरिक्ष में शादी की होगी इनने, पहले ऐसे थे जिनने शादी की थी, तो ये थे आपका यूरी मालेचेंको। तो ये आपका जो है सी नंबर का आंसर सही है। कुछ भी पूछ रहे हैं ना, कुछ भी पूछ रहे हैं तो आपको हर हर सिचुएशन के लिए तैयार रहना है, ठीक है। अब आपको पूछा गया ए बी सी एक काम को सात सौ चौरासी रुपये में पूरा करने पूरा करने के लिए कार्यरत हैं। ए और बी एक साथ काम करके काम को तेईस बटा अट्ठाईस पूरा आ, करते हैं, तो तेईस बटा अट्ठाईस भाग करते हैं तो बचा कितना, वन में से घटा देंगे तेईस बटा अट्ठाईस, तो बचा अपना कितना, पाँच बटा अट्ठाईस, ठीक है। अब जो तीसरा करेगा वो कितना, सी का किया होगा, पाँच बटा अट्ठाईस किया तो उसको उसी के हिसाब से पैसा मिलेगा। तो पाँच बटा अट्ठाईस में आपको गुणा कर देना है सात सौ चौरासी का। तो जब आप सात सौ चौरासी का इसमें गुणा करोगे, यहाँ पे काटोगे तो ये आ जाएगा आपका वन और यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी एट, ठीक है ना, ये आपका ट्वेंटी एट आ जाएगा जब आप करोगे। और जब आपका ट्वेंटी एट में पाँच का गुणा करोगे तो ये हो जाएगा है आपका कौन से भारतीय शहर को मोतियों का शहर के रूप में जाना जाता है, क्योंकि एक बार यहीं केवल बड़े हीरे और प्राकृतिक मोतियों का वैश्विक केंद्र बताया जाता था। तो इसका आंसर है आपका हैदराबाद। जो ए नंबर का हैदराबाद ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। इसको मोतियों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित चार जोड़ियों में से तीन जोड़ियों को किसी न किसी प्रकार से समान है, एक जोड़ी भिन्न है। तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो आपको छोड़ देना है, बिकॉज इसमें किसी भी शब्द का आपको मतलब समझ में नहीं आ रहा है। आ, जिसको आ रहा है वो कर सकता है, बट 90 परसेंट ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको ये इसका मतलब समझ में नहीं आएगा। तो ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो आपको छोड़ने वाले क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको छोड़ना है क्वेश्चन को। ये बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट भले ही आपको पता है अभी, लेकिन क्वेश्चन पेपर में आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है ना। नेक्स्ट जो है आपका एक जानकारी दी हुई है, ठीक है, जानकारी दी हुई है। एक परीक्षा में औसत बच्चे के जो नंबर आए हैं वो छिहत्तर दशमलव दो आए हैं, मतलब परसेंटेज जो है छिहत्तर आई है, छिहत्तर दशमलव दो, एंड जो टोटल अंक है वो पाँच सौ हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, छिहत्तर में पाँच का गुणा कर देना है, छिहत्तर दशमलव पाँच गुणे पाँच का गुणा कर देना है, छिहत्तर दशमलव दो गुणे पाँच करेंगे तो जितना भी आए, ठीक है ना, छिहत्तर में पाँच का गुणा करेंगे तो जितना भी आए वो आपका टोटल हो जाएगा, इसके टोटल मार्क्स हो जाएंगे। अब आपको निकालना है एक्स, मतलब मैथ में इतने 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 और सोशल साइंस में आपको मार्क्स निकालना है, तो इन तीनों को जोड़ के जो टोटल आएगा उसमें से घटा देना है। मतलब छिहत्तर गुणा पाँच जो करेंगे, छिहत्तर जो छिहत्तर गुणा छिहत्तर दशमलव दो गुणा पाँच करेंगे, अब माइनस उसमें से कर देना है आपको क्या, इन सब का टोटल छिहत्तर सतासी और तिरासी साइंस के आपके मार्क्स हो जाएंगे। तो आपका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा आपका फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन जो है आपका करेक्ट आंसर आएगा, सी नंबर का ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, परमाणु रिएक्टर में विखंडन प्रतिक्रिया द्वारा की दर को नियमित करने के लिए खाली स्थान का प्रयोग किया जाता है, जो खुद ही विखंडन के बिना न्यूट्रॉन आवेशित अवशोषित करता है। तो इसका आंसर है आपका कैडमियम। जो कैडमियम की छड़ होती है उसका प्रयोग आपका सी डी, इसका फॉर्मूला होता है कैडमियम का, उसकी जो छड़ होती है उसको यूज किया जाता है जो परमाणु रिएक्टर में जो विखंडन प्रक्रिया होती है उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है ना। तो ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Khalistan is the most positive and Khalistan is the most negative element of the third periodic of the modern periodic table. तो ये आपका आंसर है sodium Na plus and C L minus. आपने एन ए सी एल सूत्र पढ़ा होगा, फॉर्मूला पढ़ा होगा एन ए सी एल, ये नमक का सूत्र होता है, ठीक है। नमक का सूत्र जो होता है इसमें जो एन ए होता है वो पॉजिटिव होता है एंड ये नेगेटिव होता है। तो आपका यही सी नंबर का जो है ऑप्शन वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पंकज आडवाणी ने चीन के किस खिलाड़ी को हराकर विश्व सिक्स रेड स्नूकर चैंपियनशिप जीतने के बाद अपना तेरहवां विश्व खिताब जीता? तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नी हैंग, सॉरी यान विंगटाओ। ये आपका ये आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन। तो ये आपका क्वेश्चन है आपका 2016 का, तो ये 2015 के करीब इनने जीता होगा। अब तो 13 से कहीं ज़्यादा इन लोगों ने इनने खिताब जीत लिए होंगे। तो आप लोगों को याद रखना है करंट अफेयर्स जितने भी आपको 2015 से रिलेटेड क्वेश्चन, करंट अफेयर्स उन लोगों के उन क्वेश्चन के लिए ज़्यादा पढ़ाई करनी है, ठीक है ना। तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक 33 मीटर कपड़ा बेचने के बाद एक व्यक्ति को 11 मीटर कपड़े के मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो कितना प्रतिशत लाभ होता है? तो आपको यहाँ पर लाभ निकालना है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे ग्यारह बटा तैंतीस कर दोगे डायरेक्ट। यहाँ पे जब आप करोगे तो वन अपॉइंट थ्री आपको परसेंटेज निकालना है तो हंड्रेड का गुणा कर दोगे, तो ये आपका आ जाएगा thirty three point three three percentage आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के किस राज्य में कपास मिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो कपास मिलों की संख्या सबसे अधिक है आपकी महाराष्ट्र में। तो ये आपको भारत में कौन सी जगह पे क्या सबसे ज़्यादा होता है वो आप स्टेटिक जी के पढ़ सकते हैं, आपको लूसेंट में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखना है आपको, कपास की जो सबसे ज़्यादा मिलें हैं वो आपकी महाराष्ट्र में है। तो सी नंबर का ऑप्शन जो है करेक्ट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक से नौ तक की संख्याओं के वर्गों का योगफल आपको निकालना है। तो एक से नौ तक की वर्गों की संख्याओं का गुणनफल ये आप बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं, आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन है, ठीक है ना, आप इसको स्वयं सॉल्व करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से जो विसंगत है उसको चुना है, जो भिन्न है उसको चुनना है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये जो पत्तियाँ लगी हुई हैं, सभी पत्तियाँ बाएं तरफ लगी हुई हैं। मान लो ये दो हैं, ठीक है, ये दो आपकी बाएं तरफ हैं, लेकिन बाकी सब में दाएं तरफ लगी हुई हैं। अगर हम इसको घुमाएं तो ये आपकी दो पत्तियाँ इस तरफ आ जाएंगी, इसको घुमाएं तो दो पत्तियाँ आपकी इस तरफ आ जाएंगी, इसको घुमाएं तो दो पत्तियाँ आपकी इस तरफ आ जाएंगी। तो एक ही सिर्फ ऐसा है जिसमें पत्तियाँ बाएं तरफ लगी हुई हैं, बाकी सब में दाएं तरफ लगी हुई हैं। तो आपका जो ए नंबर का ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, ए नंबर का ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है, Fertilization of sperm with the ovum takes place in. तो जो स्पर्म का फर्टिलाइजेशन होता है वो कहाँ होता है? तो वो होता है आपका फैलोपियन ट्यूब में, या आपका सी नंबर का जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक निश्चित कूट भाषा में साइन को ये लिखा जाता है, डायरेक्ट को ये लिखा जाता है, तो सिरेन को क्या लिखेंगे? तो आप यहाँ पे देखेंगे S I R E N, ये ही इसी को आपको कूट भाषा में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे एस, तो एस को क्या लिखा गया है यहाँ पे एट लिखा है, तो हम यहाँ पे एट लिख देंगे। अब आई को क्या लिखा हुआ है, आई को देखते हैं हम यहाँ पे थ्री लिखा हुआ है, तो हम थ्री लिख देंगे। अब आर को हमें देखना है, तो आर को यहाँ पे देखेंगे डी आई आर, आर को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आ, अब यहाँ पे देखिए ये तो हमने लिख दिया, बट डायरेक्ट का हमें नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन आपका गलत है। यहाँ पे डायरेक्ट को नहीं दिया हुआ है कि क्या लिख सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट को जब तक नहीं हमें पता चलेगा तो हम कैसे निकाल सकते हैं। तो हमें एट थ्री सिर्फ पता लगा है कि एट थ्री है, तो आपका सी और डी में से कोई आंसर है। एन अपन देख लेते हैं, एन चेक कर ले, यहाँ पे एन चेक कर लेते हैं, एन मतलब लास्ट वाला, तो लास्ट वाला हमारा जो है, लास्ट वाला एन को लिखते हैं हम सेवन, तो लास्ट में आएगा आपका सेवन, तो लास्ट में आपका सेवन दोनों में ही दिया हुआ है, तो हम इसमें पता ही नहीं लगा सकते हैं एक की सहायता से कि आखिर कौन सा आपका ऑप्शन सही है। तो आप इसमें से ये गलत क्वेश्चन है, इसमें आपको डायरेक्ट का नहीं दिया हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक मानचित्र में 500 किलोमीटर को दो, दो मिलीमीटर दर्शाया जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 500 जो किलोमीटर है उसको दर्शाया जाता है दो मी दो एम एम, तो आपको 3.6 एम एम कितनी दूरी दर्शाएगा। तो 500 मान लीजिए दो, यहाँ थ्री पॉइंट सिक्स में से दो निकाल लो तो 500 वो हो गया, एंड 1.6, 1.6 मतलब कितना, 1.6 मतलब 400 है ना, तो 400 तो प्लस दोनों जोड़ दो, जोड़ दो, ये, ये आपका 900 आ जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा करेक्ट आंसर ए नंबर का ऑप्शन। ये बताने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको पता है कि पाँच सौ को दो मिलीमीटर तो थ्री पॉइंट सिक्स को कितना मिलीमीटर है ना, तो दो और दो से कम है थोड़ा, तो दो से कम मतलब तो आप वैसे निकाल सकते हो, आप लॉजिक से भी निकाल सकते हो, जैसा आप चाहो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर सिस्टम जिसे किसी भी भंडारण यंत्र की आवश्यकता नहीं होती, मतलब किसी भी डेटा सेव करने के लिए किसी भी एलिमेंट की आवश्यकता नहीं होती, वो है आपका एनालॉग। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाईस रूट थ्री वर्ग यूनिट क्षेत्रफल वाले एक समबहुभुज, समभुज त्रिभुज के लिए अंतःवृत्त परि परिवृत्त का परिवृत्त का त्रिज्याओं का अनुपात निकालना है आपको। तो मैं इसको समझा देता हूँ, आप लोग स्वयं करेंगे। एक सम सम त्रिभुज है, मतलब तीनों भुजाएँ बराबर हैं इसकी ए बी सी। तो इसमें जो अंतःवृत्त बनेगा एंड जो बाह्यवृत्त बनेगा, इन दोनों की जो त्रिज्याएँ रहेंगी उनका जो अनुपात रहेगा वो आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे फाइंड आउट आपको ये करना है कि आपको जो इनकी त्रिज्याओं का अनुपात रहेगा वो क्या है, तो आप इसको फाइंड आउट करें। और इसमें दिया हुआ है आपको वर्ग यूनिट क्षेत्रफल वाले, तो इसका आपको क्षेत्रफल दिया हुआ है, ठीक है ना। जो त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल दिया हुआ है, आपको उसी से फाइंड आउट करना है। और त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वन अपॉन आधार, आधार इंटू ऊंचाई, तो ये आपका क्षेत्रफल होता है, वो आपको दिया हुआ है बाईस दशमलव बाईस रूट थ्री। तो आप खुद करेंगे, होमवर्क है आपके लिए क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? तो ये मुख्यालय जितने भी हैं आपको याद रखना है, चाहे वो कपड़ा उद्योग का, चाहे वो किसी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का, जितने भी आपके मेन मेन है सबके जो मुख्यालय हैं, जितने बैंक हैं उनके मुख्यालय कहाँ हैं, सबको आपको याद कर लेना है। तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का मुख्यालय आपका जो है वो है आपका नई दिल्ली में। तो ए नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका है करेक्ट ऑप्शन, ठीक है ना। ए नंबर का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जयंत इज आपका, इसका आंसर हो जाएगा रूट्स एंड सूट्स। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये पेड़ पौधों से रिलेटेड क्वेश्चन है, जो जाइलम ऊतक होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पहले एक मुख्यमंत्री नहीं थे? तो ऐसे एक ही थे इसमें, इंदिरा गांधी, जो डायरेक्ट पीएम बनी थी, वो कहीं की सीएम नहीं बनी थी, वो कभी भी सीएम नहीं रही, ना पहले ना बाद में, वो पीएम ही रही हैं। उन्हीं के उस पीएम के दो बने रहने के दौरान ही उनकी मौत कर मौत हो गई थी, उनको मार दिया गया था उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसको हाल ही में ब्रिक्स देश के विकास बैंक के रूप में एक नियुक्त किया गया है, जिसने इन्फोसिस लिमिटेड के अध्यक्ष के रूप में भी सेवा की है और अतीत में आईसीआईसीआई बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष रहे हैं? तो ऐसे हैं आपके केवी कामत, ठीक है। जो ए नंबर का ऑप्शन है केवी कामत, वो आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल महाबलीपुरम के स्मारकों का समूह जो पल्लव राजाओं द्वारा स्थापित किया गया था। तो अब आपको याद रखना है कि जो महाबलीपुरम के स्मारक हैं वो कौन से राजाओं द्वारा स्थापित किया गया था? पल्लव राजाओं द्वारा, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है इसमें से। नेक्स्ट पूछा गया है वो कहाँ पर है, मतलब राज्य के राज्य पूछा गया है और किस जिले में है। तो राज्य में तो सब में तमिलनाडु दिया है, तो आपको बताने में कोई दिक्कत नहीं होगी। एंड जो राज्य है, अब जो डिस्ट्रिक्ट है वो है आपका कांचीपुरम। कांचीपुरम आपका सही आंसर है। तो इसमें आपको दो चीज़ें याद रखना है। पहली चीज़ है आपका कि यूनेस्को विश्व विरासत महाबलीपुरम के जो मंदिर हैं, जो स्मारक हैं, वो आपके पल्लव राजाओं द्वारा बनवाए गए थे। और ये कहाँ है? तमिलनाडु में है। और किस डिस्ट्रिक्ट में है? कांचीपुरम में है। तो ये आपका बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका एक क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन से, तो ये लो आप लोग खुद करेंगे, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है ना। आए हुए हैं, इसमें से दो मैंने बता दिए, ये आपको होमवर्क के लिए रहेगा, क्योंकि जो डाटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन है जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे इसमें आपको लॉजिक अपने दिमाग से नहीं बनेंगे। तो दो क्वेश्चन मैंने आपको इसमें बताए हैं और दो क्वेश्चन मैंने आपको इसमें होमवर्क दिए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका असेंबली बम कांड भगत सिंह के साथ कौन मुख्य आरोपी थे? तो मुख्य आरोपी जो थे भगत सिंह के साथ वो थे आपके बटुकेश्वर दत्त। इनका नाम आपने ज़रूर सुना होगा। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है आपका एक आदमी एक नाव। तो ये नाव से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये आपको बहुत ही कम पूछे जाते हैं, ये आपके पचास पेपरों में से किसी एक पेपर में आते हैं। अभी हमने कम से कम बीस पेपर सॉल्व कर चुके हैं, इसमें से आपको एक भी पेपर में ये क्वेश्चन नहीं मिला, ये पहली बार मिला है, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अवधि हॉकी के साथ जुड़ी हुई है? तो कौन सी अवधि मतलब कौन सा टाइम जोन है जो फिर जो आपका हॉकी के साथ जुड़ा हुआ है? तो फेस ऑफ, फेस ऑफ जो पीरियड है वो आपका हॉकी के साथ जुड़ा हुआ है, तो आपका ए नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पैंतालीस रुपये प्रति किलो के चावल दुकानदार बीस रुपये हानि में बेचता है। बीस पैंतालीस रुपये प्रति किलो चावल एक दुकानदार बीस प्रतिशत हानि पर बेचता है, तो मतलब कितने परसेंट पर बेचता है वो जो अंकित प्राइस है उसकी एट्टी परसेंट प्राइस पर, क्योंकि बीस प्रतिशत हानि होती है उसको। तो पैंतालीस का एक्स प्रतिशत, पैंतालीस का पैंतालीस सॉरी एक्स का एट्टी परसेंट बराबर कितना है?
सौ पचास बटे आठ आ जाएगा। यहाँ पे x is equal to आ जाएगा चार सौ पचास बटे आठ। तो ये आपका काटेंगे जब तो कुछ आएगा, हाँ, आपका जो अंकित प्राइस आ जाएगा वो x जो है यहाँ से मिल जाएगा। एंड आपको पूछा गया है कि बीस रुपये लाभ कमाने के लिए, बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए उसको कितने रुपए में बेचना पड़ेगा। तो x जो आएगा उसका बीस परसेंट निकाल के उसमें जो, या उसका एक सौ बीस परसेंट निकाल देना, जो x आएगा है ना। अब मैं सॉल्व नहीं करता हूँ, x का जो एक सौ, जो x आएगा उसका एक सौ बीस परसेंट निकाल देना, जो भी आएगा आपका वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपका आपका आंसर आएगा ए नंबर का ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक कक्षा में तीस छात्रों का औसत पच्चीस किलो है, ठीक है। यदि कक्षा का अध्यापक का भार उसमें शामिल कर लिया जाए तो औसत दो किलो बढ़ जाता है, ठीक है। तीस छात्र हैं, अध्यापक को और शामिल कर लिया गया है, ठीक है, तो ये जो औसत है वो कितना बढ़ जाता है, औसत भार दो किलो बढ़ जाता है। तो दो किलो अगर बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, ठीक है ना। अब बत्तीस हो जाएगा तो तीस ये बढ़ेगा यहाँ से, ठीक है, और दो ये लास्ट वाला बढ़ेगा, तो आपका जो, तो देखिए क्या होगा इसमें कि जो तीस छात्र हैं उनका जो औसत भार है वो पच्चीस है, तो दो बढ़ जाता है मिलने, मतलब उसको जोड़ने के बाद दो बढ़ जाता है, तो दो बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीस छात्रों का है तो तीस प्लस तीस, दो बढ़ा तो साठ ये हो गया, एंड साठ ये हो गया, एंड आपका जो उसका पच्चीस है उसका ट्वेंटी सेवन अलग से उसका होगा, तो ट्वेंटी सेवन इसमें जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका एट्टी सेवन, ठीक है ना। एट्टी सेवन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप इसको ऐसे भी लगा सकते हैं कन्वेंशनल तरीके से कि मान लीजिए तीस छात्रों का पच्चीस किलो है तो तीस गुणा आप कर दीजिए पच्चीस, तो पच्चीस तीन पचहत्तर, सात सौ पचास हो जाएगा, ठीक है। अब दो बढ़ जाता है, दो बढ़ जाता है, मान लीजिए इसमें एक्स जोड़े और अपॉन में अपन क्या करेंगे, यहाँ पे तीस छात्र हैं, ये जुड़ेगा तो इकतीस हो जाएंगे, इकतीस यहाँ पे लिखेंगे, अपॉन में यहाँ पे इक्वल टू क्या आएगा, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी सेवन, क्योंकि पच्चीस से दो बढ़ा के लिखेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा, ठीक है। अब जब इसको सॉल्व करेंगे x की जो वैल्यू आएगी वो आपकी आएगी एट्टी सेवन। आप ऐसे भी कर सकते हो, इसको दो तरीके से कर सकते हो, ठीक है ना। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दक्षिण पश्चिम मानसून खाली स्थान में उत्पन्न होता है। तो दक्षिण पश्चिम जो मानसून है, आप देखते हैं कि जो आपका भारत का नक्शा है कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो दक्षिण पश्चिम, दक्षिण ये हुआ एंड पश्चिम ये तरफ वाला हुआ, इस तरफ वाला, तो यहाँ पे जो है आपका वो है हिंद महासागर, ठीक है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। यहाँ पे बंगाल।
मानसून उठेगा वो हिंद महासागर से उठेगा। तो आपका बी नंबर का जो है ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटोन वेट लीवन होक खाली स्थान की खोज के लिए प्रसिद्ध हैं। तो किस, ये आप याद रखिए कि जितने भी खोजकर्ता हैं किसी भी चीज़ के, टीवी हो गया, फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, मोटर हो गया, एसी हो गया, डीसी हो गया, जितने भी हैं कम से कम पचास साठ दिए हुए हैं आपकी लूसेंट में, तो जितने भी हैं आपको सब याद कर लेना है। तो जो ऑटोन वेन लीवन होक है ये हैं आपके माइक्रोस्कोप के, ठीक है। तो ए नंबर का ऑप्शन इसका आपका करेक्ट हो जाएगा, लेकिन आपको सारे कर लेने हैं बिकॉज एक ना एक आपके पेपर में कौन सा फंस जाए आपको भी नहीं पता है, ठीक है ना। हर पेपर में एक ना एक आ जाता है, तो आप सारे याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस चित्र को पहचाने जो सबसे अलग है। तो ये तो साफ ही साफ दिख रहा है कि ये बीच में आपकी लाइन है, इसमें भी, इसमें बीच में लाइन है, इसमें बीच में लाइन है, ये आपकी किनारे पे लाइन है, तो यही सबसे अलग है, थ्री नंबर वाला ऑप्शन। तो आपका थ्री नंबर वाला जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथनों को पढ़ें और दिए गए विकल्पों के निष्कर्ष को चुनें। अब आपको यहाँ पे एक वेन डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। वेन डायग्राम जब आप बनाएंगे तो ये हो जाएगा आपका, सभी तबले वाद्य यंत्र हैं, तो सभी तबले को टी से देते हैं एंड वाद्य यंत्र को बी से देते हैं। सभी तबले जो है वाद्य यंत्र हैं और सभी वाद्य यंत्र पियानो हैं, ठीक है। सभी वाद्य यंत्र जो हैं वो पियानो हैं। अब यहाँ पे निष्कर्ष निकालना है, सभी पियानो वाद्य यंत्र हैं, सभी पियानो जो हैं वाद्य यंत्र हैं, ये गलत है, ये नहीं है। सभी तबले पियानो हैं, सभी तबले पियानो हैं, ये सही है। तो आपका जो है दो नंबर वाला जो है निष्कर्ष वही सही होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर वाला ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत आसान होते हैं, ये आपको आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खाली स्थान जिसको अक्सर सदमे के उपचार के लिए के रूप में जाना जाता है, एक मानसिक रोगों का इलाज है जिसमें मानसिक बीमारियों को से राहत प्रदान करने के लिए संग्रहण विद्युत द्वारा रूप से रोगियों को लगाया जाता है। तो ये ये इसका आंसर है आपका ईजीटी, ठीक है ना। ई सी ई सी टी लिखा है या E G T, E C T लिखा है, ठीक है ना। ई सी टी आपका करेक्ट आंसर है, इलेक्ट्रॉनिक वेव थेरेपी, तो ये आपका करेक्ट आंसर है। तो आपको जितनी भी थेरेपियां हैं वो भी याद करना है कि कौन सी थेरेपी किस रोग के लिए यूज़ की जाती है। ये आपके अल्टरनेट पेपर, मतलब हर दूसरे पेपर में आपको ये क्वेश्चन मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक निश्चित कूट भाषा में कॉटन को ये लिखते हैं, वुलन को ये लिखते हैं, तो टॉवेल को क्या लिखेंगे? तो आप यहाँ पे देखें कि towel T O W E L, ठीक है, टॉवेल। तो टी को क्या लिखते हैं, टी को यहाँ पे लिखते हैं फाइव, तो फाइव लिख दिया। ओ को क्या लिखते हैं, ओ को लिखते हैं यहाँ पे टू, तो टू लिख दिया। डब्लू को क्या लिखते हैं, डब्लू को लिखते हैं यहाँ पे वन, तो वन लिख दिया। ई को क्या लिखते हैं, ई को लिखते हैं यहाँ पे, ये ई को यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ई को लिखा हुआ है सेवन। एंड एल को क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, एल को लिखा हुआ है नाइन। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा fifty two one seventy nine, fifty two one seventy nine, C number वाला जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये सिंपल क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये आप खुद से कर लें। मुझे लगता है मैंने ये सॉल्व किया बट मेरा आंसर नहीं आया, मुझे लगता है ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है ना, क्योंकि जब आप इसका आंसर यहाँ पे पाँच दिया हुआ है, जब यहाँ पे पाँच रखते हो तो यहाँ पे पाँच आता है प्लस रूट पाँच आता है, ये आपका क्या आना चाहिए, ट्वेंटी आना चाहिए, जो कि नहीं आ रहा है, सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है। आठ की वैल्यू निकालना है आपको। तो वैल्यू आपको याद रखने का तरीका मैंने बताया था, यहाँ पे लिखना है आपको ज़ीरो, यहाँ पे तीस, यहाँ पे पैंतालीस, यहाँ पे साठ, यहाँ पे नब्बे, ये आपकी वैल्यू है, एंगल है। रुकिए मैं आपको ऐसे बता देता हूँ। यहाँ पे आपको लिखना है ज़ीरो, यहाँ पे तीस, यहाँ पे पैंतालीस, यहाँ पे साठ, यहाँ पे नब्बे। अब यहाँ पे लिखना है one two three four five, sorry यहाँ पे zero one two three four, and आपको फोर का भाग दे देना है यहाँ पे, four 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 four, यहाँ पे आपको रूट लगा देना है। जिसको नहीं याद होता है उसके लिए, जिसने याद आता है वो आगे बढ़ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, जिसको नहीं याद रखता है। तो अब यहाँ पे जब इसको करोगे तो साइन की वैल्यू है, साइन जीरो की वैल्यू क्या है, ज़ीरो हो जाएगी। साइन तीस की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसको सॉल्व करोगे तो वन अपॉन टू आएगा, तो ये वन अपॉन टू हो जाएगी। साइन पैंतालीस की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन रूट टू हो जाएगी। साइन साठ की value root three upon two हो जाएगी। नाइन्टी की वैल्यू वन हो जाएगी साइन नाइन्टी की। एंड अगर आपको कॉस की चाहिए तो यहाँ से यहाँ से आपको शुरू करना है। ये जी, जीरो साइन जी कॉस जीरो की वैल्यू है, कॉस तीस की वैल्यू है, ये कॉस साठ की पैंतालीस की वैल्यू है, ये कॉस साठ की वैल्यू है, ये कॉस नब्बे की वैल्यू है। तो आपको याद रखना है, उल्टी होती है जस्ट, तो ये आपको याद हो जाएंगी दोनों की वैल्यू, ठीक है। तो अपन को पूछा गया है साइन साठ की वैल्यू, तो साइन साठ की वैल्यू होती है रूट थ्री अपॉन टू, तो रूट थ्री अपॉन टू हमारा बी नंबर का जो है ऑप्शन वो हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है यहाँ पे 97, खालिस्तान इलेक्ट्रॉनों की समान संख्या वाले परमाणु अणु आयन को क्या कहते हैं?
की संख्या बराबर होती है, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है, वो होते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक। तो ये आपका सी नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो कथनों को पढ़ें तो इसमें आपको फिर से वेन डायग्राम बनाया है, कुछ चीटी कुछ चटाइयाँ झाड़ू हैं, तो कुछ चटाइयाँ, चटाइयों को सी से दिखाते हैं, झाड़ू को जे से दिखाते हैं। कुछ चटाइयाँ झाड़ू हैं, सभी पेंसिलें झाड़ू हैं, तो सभी पेंसिलें झाड़ू हैं, तो यहाँ पे सभी पेंसिलें, पेंसिल को अंदर लेंगे क्योंकि सभी पेंसिलें जो है झाड़ू हैं, तो ये आपका वेन डायग्राम बन गया। अब यहाँ कुछ झाड़ू मोती हैं, तो कुछ झाड़ू मोती हैं, तो मोती तो है ही नहीं इसमें, तो ये गलत है। कुछ झाड़ू चटाइयाँ हैं, कुछ कुछ झाड़ू चटाइयाँ हैं, तो ये सही है। तो आपका केवल दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो सही है, तो दूस-, केवल दूसरा ऑप्शन सही है, तो आपका बी नंबर का जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, ये आपका बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है। आपको यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, तो 25 स्क्वायर आपको होता है 625 एंड माइनस 15 का स्क्वायर होता है आपको, अ, 225। तो आप जब इसको घटाएंगे तो ये आएगा आपका 400, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर जब आपको रूट हटा हटाएंगे तो आपको रूट आ जाएगा, रूट आ जाएगा तो आपको आ जाएगा 20, तो 20 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको इस क्वेश्चन को जल्दी करने के लिए आपको क्या करना है, आपको कम से कम 40 तक के वर्ग याद कर लेना है, ठीक है ना, क्योंकि वर्ग से रिलेटेड ये डायरेक्टली क्वेश्चन आया है, तो अगर ऐसा एक भी क्वेश्चन आपके फंस जाता है तो आप बढ़िया एक अपना टाइम बचा सकते हैं, कम से कम 30 सेकंड का आप टाइम बचा सकते हैं अगर आपको इनके वर्ग पता है तो, ठीक है ना। तो वर्ग आप ज़रूर याद करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कथन पढ़ें और उसका आंसर दें। तो इसमें लिखा है उस दुकान में अधिकतम कपड़े महंगे हैं, अधिकतर कपड़े जो हैं महंगे हैं। आपको निष्कर्ष निकालना है उस दुकान में सस्ते कपड़े उपलब्ध नहीं है, तो ये गलत है क्योंकि इसमें बिल्कुल नहीं बोला है कि नहीं है। और उस दुकान में हैंडल कपड़े भी हैं, ठीक है, ये आपका जो है सी नंबर का जो है वो सही होगा। सी नंबर का इसलिए सही होगा क्योंकि जब आप पढ़ेंगे इसको तो इसमें आपको बोला गया है उस दुकान में अधिकतर कपड़े महंगे हैं, अधिकतर कपड़े महंगे हैं, पूरे कपड़े महंगे नहीं हैं, कुछ कपड़े सस्ते भी हैं, तो ये दुकान में सस्ते कपड़े भी हैं, तो ये वाला आपका आंसर जो है करेक्ट हो जाएगा। तो हमने आज के जो है 100 क्वेश्चन को पूरा कर लिया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो इस वीडियो को शेयर, लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें, जिससे और भी बच्चे हैं वो इस वीडियो को आ, का लाभ उठा पाएँ, ठीक है ना। और आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।